Hello everyone welcome back to my channel तो गाइज़ आज के वीडियो में हम लोग सीखेंगे चार से पाँच साल के बच्चे की इस तरह की फ्रॉक बनाना। तो आज के वीडियो में हम लोग यही सीखेंगे, ठीक है जी? आई होप कि आप लोगों को वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। पसंद आए और हेल्पफुल रहे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। तो चलिए फिर हम लोग शुरू करते हैं। तो जी, इसको बनाने के लिए यहाँ पर जो है मैंने दो मीटर का फैब्रिक लिया हुआ है। ये है हमारा सेटिन का फैब्रिक और जो है करीबन मैंने हाफ़ मीटर जो है मैंने ये अस्तर का फैब्रिक लिया हुआ है। ये है हमारा कॉटन जो होता है ना हमारी अस्तर वाली कॉटन, वो मैंने ली हुई है। तो चलिए फिर इसको बनाना शुरू करते हैं।
तो जी, सबसे पहले जो है हम इसकी अस्तर लाइनिंग की cutting करेंगे। तो देखिए मैंने इसको जो है फोर फोल्ड में बिछा लिया है क्योंकि मैं फ्रंट और बैक जो है वो एक साथ कट करूँगी। अब जो हमारे अपर बॉडी रहेगी उसकी जो लेंथ है वो मैंने इलेवन इंच इलेवन इंच रखी है। अब हम यहाँ पर शोल्डर का निशान लगाएँगे। तो जो हमारा शोल्डर है वो मैंने रखा है यहाँ पर पाँच इंच का, दस इंच है टोटल शोल्डर। तो हम हमेशा शोल्डर को टू से डिवाइड करते हैं तो आएगा पाँच यानी कि फाइव। तो हमने देखिए पाँच इंच पर इस तरह से ऐसे चारों साइड निशान लगा दिया है और अब इस, इन निशानों को जो है हमने आपस में इस तरह से ऐसे मिला देना है। और इस वाली साइड हम पूरा मिला देंगे क्योंकि यही वाली लाइन जो है वो हमारी चेस्ट लाइन होती है। तो अब हम यहाँ पर चेस्ट का निशान लगाएँगे। तो जो हमारी चेस्ट है यहाँ पर वो थी 26 इंच। तो 26 को अगर हम फोर से डिवाइड करेंगे तो आएगा 6.5 इंच। तो 6.5 इंच हमने चेस्ट लगाई है और डेढ़ इंच हमने मार्जिन का निशान लगाया है। अब जो हमारी वेस्ट लाइन है वो है हमारी 24 इंच। तो 24 को अगर चार से करेंगे तो आएगा छः। तो छः पर हमने निशान लगाया डेढ़ इंच मार्जिन का। और बाकी फिटिंग वाले निशान को फिटिंग वाले निशान से, मार्जिन वाले निशान को मार्जिन वाले निशान से मिलाने के बाद हमने जो है आर्मोल का इस तरह से ऐसे निशान लगा दिया है। अब हम नेक का निशान लगाएँगे। तो जो हमारे नेक की चौड़ाई है वो हमने दो इंच रखी है और जो हमारे नेक की लंबाई है उसको हमने तीन इंच रखा है। ये देखिए इस तरह से। तो तीन इंच लंबा और दो इंच चौड़ा हम सबसे पहले यहाँ पर एक बॉक्स बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से। और अब हमने यहाँ पर नेक की शेप दे देनी है। अब जैसे जैसे हमने निशान लगाए हैं सेम वैसे ही वैसे हम इसको कट कर देंगे, इस साइड से भी और इस साइड से भी। कोई भी मार्जिन वगैरह ऐड करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने ऑलरेडी इसमें कर लिया है। अब ये cutting होने के बाद जो है कुछ इस तरह से दिखेगा। तो हमने फ्रंट और बैक एक साथ कट की हुई है। तो देखिए फ्रंट एक पे एफ लिख देंगे फ्रंट और एक पर बी लिख देंगे यानी कि बैक। तो जो बैक साइड वाला होगा वहाँ पर जो है हमने दो इंच आगे और नेक इस तरह से ऐसे कट करना है। ये देखिए सेंटर से हम इसको इस तरह से ऐसे कट कर देंगे। तो जी इसके बाद हमने सेम इसी तरह से ना अपना फ्रंट और बैक मेन फैब्रिक पे भी कट करना है। और यहाँ पर अब सबसे पहले जो है मैं घेरा कट कर लूँगी। तो घेरा कट करने के लिए ना मैंने अपने फैब्रिक को जो है फोर फोल्ड में बिछा लिया है तिकोना कर कर। किस तरह से बिछाया है अभी आप लोगों को बताती हूँ पेपर की हेल्प से। तो मान लीजिए ये हमारा फैब्रिक है, तो इस फैब्रिक को हमने इस तरह से ऐसे जो है डबल फोल्ड करना है। ये देखिए इस तरह से हमने अपने फैब्रिक को पहले डबल फोल्ड करना है, फिर इसको हम इस तरह से ऐसे ट्रायंगल कर देंगे। ये देखिए इस तरह से। मैंने सोचा कपड़े पर बताना ना थोड़ा ईजी नहीं हो रहा था, कैमरे से बाहर जा रहा था, तो मैंने सोचा मैं फैब्रिक इस पर बता देती हूँ। ये देखिए खुला वाला इस साइड और बंद वाला इस साइड, तो इस तरह से मैंने इसको फोल्ड किया हुआ है। आई होप कि आप लोगों को अब अच्छे से समझ आ गया होगा।
अब जो है हमने कमर का निशान लगाना है यहाँ पर। तो जो हमने अस्तर कट किया हुआ है ना, उसकी ही कमर को हम इस तरह से यहाँ पर ऐसे नाप लेंगे तो आपको अलग से नाप कर जो है कमर का निशान लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और बिल्कुल परफेक्ट आपका बैठेगा। तो देखिए इस तरह से मैंने निशान लगा दिया है और इस निशान को हमने इस तरह से ऐसे मिला दिया है। अब जो हमारे घेरे की लंबाई है वो मुझे 24 इंच चाहिए, बट मैं 25 पर यहाँ पर निशान लगा रही हूँ, क्योंकि एक इंच जो है हमारा ऊपर जब हम इसमें अपर पार्ट जोड़ेंगे, हाफ इंच ऊपर से जाएगा और हाफ इंच नीचे से जब हम इसमें पीको कराएँगे तब जाएगा, तो फिर हमारा 24 ही रह जाएगा। तो देखिए अब आगे बढ़ा बढ़ाकर इसी तरह से इंची टेप को हमने जो है 25 इंच पर निशान लगा लेना है और ये निशान ना हमारे गोलाई में लगेंगे, आप लोग देख सकते हैं। तो देखिए इस तरह से हमने निशान लगा दिया है। अब इन निशानों को हमने आपस में ऐसे डॉट डॉट कर कर मिला देना है और अब हम जो है इसकी cutting कर देंगे। जैसे जैसे हमने निशान लगाए थे सेम वैसे ही वैसे cutting कर देंगे, कोई मार्जिन वगैरह ऐड नहीं करेंगे क्योंकि हमने ऑलरेडी ऐड कर लिया था। ठीक है जी। तो जी देखिए इस तरह से हमने इसको कट कर दिया है। अब इसको हम साइड कर देते हैं और ये जो हमारे अस्तर थे ना उससे हमने अपना मेन फैब्रिक उसको रख के सेम कट कर लिया है, देख सकते हैं आप लोग। अब हमने अपना मेन फैब्रिक सीधा बिछाया है, उसके ऊपर अस्तर रखा है और यहाँ पर से जो है हम इसकी stitching करेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने जो है इसको रखना है बिल्कुल नेक से नेक को मिलाकर, और करीबन अपनी मशीन का जो एक बूट होता है ना उसके एक पैर का मार्जिन लेते हुए हमने इस तरह से ऐसे इसको स्टिच कर देना है। तो ना हमें अलग से जो है नेक बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये हमारा पलट कर नेक बन जाएगा। और मार्जिन बिल्कुल आप एक जैसा रखिएगा। तो देखिए पक्का करते हुए हमने धागे को इस तरह से ऐसे कट कर देना है और यहाँ पर हम कट लगाएंगे। कट लगाते वक्त ध्यान रखना चाहिए, ध्यान रखना है कि आपका धागा ना कटे और कट बहुत ज़रूरी है, अगर कट नहीं लगाएंगे तो अच्छे से पलटेगा नहीं। अब इसको ऐसे पलटते हुए हमने यहाँ पर एक सिलाई लगानी है और ये वाली सिलाई ना आपने अपने अस्तर पर लगानी है। ये देखिए इस तरह से लाइनिंग जो है ना उसके बिल्कुल पास पास हम इस तरह से ऐसे सिलाई लगाते जाएंगे। इससे क्या होता है आपका नेक ना बिल्कुल अच्छे से बैठ जाता है। और जिसको अभी भी नेक बनाने में दिक्कत होती है तो मैंने नेक सीरीज़ स्टार्ट की हुई है, उसमें आप लोग देख लें, मैंने बहुत डिटेल में बताया है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो जी देखिए अब जो हमारा नेक है वो बहुत ईजिली जो है बैक साइड पलट जाएगा इस तरह से। और अब हम जो है यहाँ पर एक सिलाई लगा देंगे, एक ए, ए, मतलब जो हमारी मशीन का बूट है उसका एक पैर छोड़ते हुए, और इस तरह से ना बिल्कुल रेडीमेड वाली जो है लुक आएगी इसमें। तो देखिए अब इसी तरह से जो है हमने पूरे नेक पर ऐसे ही सिलाई लगा देनी है। देख सकते हैं आप लोग कितनी फिनिशिंग के साथ और कितना परफेक्ट जो है हमारा नेक बनकर तैयार हुआ है। अब हमने क्या करना है, अपने अस्तर को ना हम अपने मेन फैब्रिक में जोड़ लेंगे ताकि जब हम आगे काम करें तो बिल्कुल भी दिक्कत ना हो। तो सेम अपनी मशीन का आपने सबसे बड़ा टाका करना है और इस तरह से ऐसे इसको स्टिच करते जाना है। ये देखिए अस्तर को आपने मेन फैब्रिक में जोड़ देना है। ये देखिए इस साइड से भी और इस साइड से भी। वैसे उतनी ज़रूरत नहीं है क्योंकि छोटा कपड़ा है, संभल में आ जाएगा, लेकिन फिर भी अगर आप लोग सिलाई लगा लेंगे ना तो और अच्छी फिनिशिंग आएगी आपके काम में। और अगर सिलाई ना लगा पाएँ तो आप लोग इसको फैब्रिक ग्लू से जो है इसको पेस्ट भी कर सकते हैं।
तो देखिए इस तरह से हमने इसको जो है आ, मतलब स्टिच कर दिया है। उसके बाद हमने यहाँ पर जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा बचता है या धागे बचते हैं उसको ना साथ के साथ कट कर दिया कीजिए। साथ के साथ कट करने से क्या होता है, आपके काम में फिनिशिंग आती है। अब हमने इसको साइड कर देना है और यहाँ पर मैंने ये सवा दो इंच की पट्टी ली हुई है और इसको पहले एक तरफ से मैं इस तरह से ऐसे स्टिच करूँगी, बिल्कुल पतला, जितना पतला आप फोल्ड कर सकते हैं उतना पतला आपने पूरा एक साइड से स्टिच करना है। और अगर आप चाहें तो पीको भी जो है करवा सकते हैं, वो भी बहुत अच्छी लगती है। बट मैंने जो है इस तरह से ऐसे पतला फोल्ड किया है। तो इस पूरी पट्टी को जो है मैं फोल्ड कर लूँगी, क्योंकि जो सामने आपने पिक्चर में देखा था ना फ्रिल लगी हुई है, तो वो फ्रिल मैं इससे बनाऊँगी। अब हमने इसको सीधा करते हुए यहाँ पर एक मैंने एक स्टिक ले लेनी है और उसकी हेल्प से इस तरह से आपने छोटी छोटी प्लेट्स डालनी है। वो आपकी अपनी मर्ज़ी है आपने कितनी बड़ी प्लेट्स डालनी है। तो मैं मतलब ना ज़्यादा छोटी ना ज़्यादा बड़ी इस तरह से ऐसे प्लेट्स बना रही हूँ। आप यहाँ पर चाहें तो गैदर्स भी बना सकते हैं, वो भी बहुत अच्छी लगती हैं, बट मैं जो है वो प्लेट्स बना रही हूँ। तो देखिए अब इसी तरह से जो है हमने पूरी पट्टी पर जो है प्लेट्स बना देनी है। ये देखिए कुछ इस तरह से दिखेगा। और अब जो ये हमारी फ्रिल बनकर तैयार हुई है ना, इसको हमने जो है, जो हमारी frock का फ्रंट साइड है कोटी का, वहाँ पर हमने इसको अटैच करना है। कोटी यानी कि अपर पार्ट। तो देखिए मैंने ऐसे निशान लगा लिया है और इस तरह से हम जो है पहले इसको इस साइड से ऐसे स्टिच करना शुरू करेंगे। ये देखिए इस तरह से हमने यहाँ पर इसको स्टिच करना है। और जब आप इसको फ्रिल को लगाएंगे ना, तब आप लोगों ने ध्यान रखना है कि जो आपकी प्लेट्स हैं वो इधर उधर ना हो, बिल्कुल अच्छे से आपने एक एक प्लेट को बिठाना है। देखिए जैसे मैं बिठा रही हूँ बिल्कुल अच्छे से, और फिर आपने जो है इसको स्टिच करना है। ये देखिए इस तरह से पहले हम इसको उल्टा, मतलब उल्टा मैं फ्रिल रख के स्टिच कर रही हूँ, फिर इसको पलट कर हम इस साइड कर देंगे। और बहुत संभालते हुए करनी है, अगर आपकी प्लेट इधर उधर हो जाएगी ना तो फ्रिल आपकी बिल्कुल भी अच्छी नहीं दिखेगी। तो देखिए इस तरह से हमने पूरा इसको कंप्लीट कर देना है ऊपर तक, और जो भी एक्स्ट्रा थोड़ी बहुत फ्रिल होगी उसको कट कर कर आप लोगों ने निकाल देना है। अब हमने क्या करना है, अब हम इसको इस साइड ऐसे पलट देंगे और अगेन आपने प्लेट्स को बहुत अच्छे से बैठाना है, उसके बाद ही सिलाई लगानी है। प्लेट को हम अच्छे से बैठाते जाएंगे और इसके ऊपर हम सिलाई लगाएंगे, और ये वाली सिलाई लाजमी लगानी है। अगर आप लोग ये वाली सिलाई नहीं लगाएंगे ना तो आपकी फ्रिल अच्छे से बैठेगी नहीं, तो इसलिए आप लोगों ने ये वाली सिलाई बहुत ज़रूरी जो है लगानी है। अब देखिए इसको पलटते हुए हमने पूरी फ्रिल को इसी तरह से फ्रंट साइड अटैच कर देना है। तो जी एक साइड जो है हमारी फ्रिल लग गई है, देख सकते हैं आप लोग। और अब हमने क्या करना है, जो हमारा दूसरा साइड है वहाँ पर भी जो है हम इसी तरह से फ्रिल लगाकर इसको तैयार कर लेते हैं, ठीक है जी। तो देखिए दोनों साइड मैंने फ्रिल लगा ली है और ये मैंने बैक साइड भी सेम वैसे ही पलट कर तैयार कर लिया था जैसे हमने फ्रंट साइड किया था। अब हमने क्या करना है, अब सबसे पहले जो है हम इसकी कंधियाँ जोड़ेंगे। तो कंधी जोड़ने के लिए हमने एक दूसरे को पकड़ना है और शुरुआत में हम पक्का करेंगे एंड then जब हम एंड करेंगे तब हमने पक्का करना है इस तरह से ऐसे। तो देखिए एक साइड की हमारी कंधी जुड़ गई है, अब दूसरे साइड से भी हमने सेम इसी तरह से कंधी को जोड़ देना है।
और जब भी भी आप कोई भी स्टिच जो है स्टार्ट करते हैं तो शुरुआत में पक्का ज़रूर किया कीजिए और जब एंड करते हैं तब पक्का ज़रूर किया कीजिए। ऐसे ना मजबूत होती है सिलाई और फिर खुलती नहीं है। तो जी, अब देख सकते हैं आप लोग दोनों साइड से हमारी कंधी जुड़ने के बाद ये कुछ इस तरह से दिखेगा। अब हमने क्या करना है, यहाँ पर हम जो है स्लीव्स जोड़ेंगे। तो चलिए स्लीव्स दिखा देती हूँ मैं आप लोगों को। स्लीव्स के लिए हमने अपने फैब्रिक को इस तरह से ऐसे फोर फोल्ड किया है क्योंकि हम दोनों स्लीव्स एक साथ कट कर रहे हैं। अब हमने यहाँ से जो है करीबन ढाई इंच इस तरह से ऐसे डाउन करना है, जहाँ से खुला है वहाँ से, और उसको इस तरह से हमने ऐसे तिरछा मिला देना है। अब जो हमारा आर्मोल है वो है छः इंच का, तो देखिए छः इंच पर हमने ऐसे निशान लगा देना है और बाकी एक इंच जो है मैं मार्जिन के लिए ऐड करूँगी। अब जो हमारी स्लीव्स की लंबाई है वो मुझे चौदह इंच चाहिए, बट मैं पंद्रह इंच रख रही हूँ यहाँ पर। ये देखिए इस तरह से, क्योंकि हाफ हाफ इंच इधर उधर से जो है फोल्ड करने में चला जाएगा। और इसको हमने इस तरह से ऐसे मिला देना है। अब जो हमारा नीचे का बॉटम है ना, उसको हमने इलास्टिक वाला बनाना है। तो देखिए इसकी जो लंबाई, इसकी जो चौड़ाई है वो मैं सात इंच रख रही हूँ और इस तरह से मैंने जो है इसको मिला दिया है। अब हमने ऊपर से गोलाई करते हुए इसकी cutting कर देनी है। ये देखिए इस तरह से। अगर आप लोगों को स्लीव्स की cutting, stitching, ड्राफ्टिंग शुरुआत से देखनी है तो मैंने क्लासेस वाली वीडियोस में बता रखी है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप लोग चेक कर लेना। अब देखिए हमने इसको इस तरह से ऐसे कट कर दिया है। यहाँ पर हम एक सेंटर का कट लगाएंगे और अब दो फैब्रिक को उठाते हुए हमने यहाँ पर जो है हल्की सी गहराई दे देनी है। ये देखिए इस तरह से। अब हमने क्या करना है, अब इसके फ्रंट साइड को हमने इस तरह से ऐसे गैदर्स वाला बनाना है। तो चलिए बनाते हैं। तो जी सबसे पहले आप लोग देखिए जो हमारा नीचे वाला बॉटम वाला हिस्सा है उसको हमने इस तरह से ऐसे पतला फोल्ड कर देना है। ये देखिए जितना पतला आप फोल्ड कर सकते हैं उतना पतला फोल्ड कर लीजिए, या फिर आप लोग पीको भी करवा सकते हैं, वो भी काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगता है। तो देखिए इस तरह से हमने इसको जो है स्टिच कर देना है पूरा। इसको हमने स्टिच कर दिया है और अब हम यहाँ पर जो है इलास्टिक अटैच करेंगे। तो मैंने ना पतली वाली इलास्टिक ली है और यहाँ पर ना मैंने करीबन सवा सवा इंच, हाँ जी सवा इंच छोड़ा था मैंने। और जो इलास्टिक है वो आप अपनी जो है कलाई से नाप लीजिएगा। तो मेरी कलाई जो है साढ़े पाँच इंच चाहिए थी, लेकिन मैंने साढ़े छः इंच ली है क्योंकि हाफ हाफ इंच हमारा इधर उधर से सिलाई में चला जाएगा। तो देखिए इस तरह से हमने अपनी इलास्टिक को कट कर लेना है। ये देखिए इस तरह से, और पतली वाली इलास्टिक ही लेनी है आपने। और अब हम यहाँ पर जो है सवा सवा इंच पर इस तरह से ऐसे यहाँ पर निशान लगा लेंगे। ये देखिए हमने इस तरह से ऐसे सवा इंच नाप कर मैं जो है तीन चार निशान लगा लूँगी और उसी के अकॉर्डिंग जो है मैं इस इलास्टिक को इसमें अटैच करूँगी। तो बिल्कुल एक जैसा हमारा होगा तो वो बहुत अच्छा दिखे लगेगा देखने में। अब हमने क्या करना है, इलास्टिक को हमने इस तरह से यहाँ पर रखना है और मशीन की हमने ना चार पांच सिलाई लगानी है इसके ऊपर। हमने पक्का कर कर यहाँ पर इसको चार पांच सिलाई देखिए हम इस तरह से ऐसे लगा देंगे। मैं बिल्कुल स्लो करके आप लोगों को दिखा रही हूँ ताकि आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ आए। और अब इस साइड से भी हमने जो है इसको इसी तरह से ऐसे ही यहाँ पर स्टिच कर देना है बिल्कुल एंड में। ये देखिए इस तरह से।
और पक्का एकदम से करिएगा ताकि बिल्कुल भी जो है हमारी सिलाई खुले नहीं। अब हमने इसको इस तरह से ऐसे खींचते हुए सिलाई लगानी है। तो सबसे पहले आप इसको यहाँ पर ऐसे मशीन की सुई को नीचे कर दीजिए और इस साइड से भी आपने इसको ऐसे खींचना है और उस साइड से आपने इलास्टिक को खींचना है। फिर ये इस तरह की ऐसे गैदर्स बन जाएँगी, ये देखिए। दोनों साइड से आपने खींचते हुए सेंटर में एक सिलाई लगानी है इलास्टिक के। फिर आपकी बहुत प्यारी गैदर्स बन जाएँगी और कुछ इस तरह से आपकी स्लीव बन जाएगी। ये देखिए, अब हमारी सारी गैदर्स बन गई हैं। अब इन स्लीव्स को जो है हमने जो हमारे अपर बॉडी पार्ट था हमारी frock का, उसमें हम जोड़ेंगे। तो चलिए अब इसको हम इसको जो है उसमें जोड़ते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने जो सेंटर का निशान लगाया था ना, उसको हमने सबसे पहले ऐसे सेंटर का निशान देखकर और सेंटर से ही जो है हमने स्लीव्स को लगाना शुरू करना है। क्योंकि यहाँ पर ना ओरेप फैब्रिक होता है, कई बार ना हमारा कपड़ा जो है खिंच कर ना छोटा बड़ा पड़ जाता है। तो अगर हम सेंटर से लगाते हैं ना तो हमारी स्लीव्स कभी भी घूमती नहीं है, बिल्कुल परफेक्ट लगती है। तो अब जब भी, भी आप लोग इस तरह से ऐसे स्लीव्स अटैच करेंगे तो सेंटर से ही अटैच करना आपकी बिल्कुल परफेक्ट बैठेगी। जो घूमती है, मुड़ती है, टूटती है, तो वो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको अगर आप इस तरह से लगाएंगे। अब देखिए यहाँ पर खींचना नहीं है स्लीव्स को और जो हमारा आर्मोल है उसको मिलाते जाएंगे और हम इस तरह से ऐसे stitching लगाते जाएंगे। अब देखिए इसको पलट कर जो है हम अगेन जो है सेंटर से स्टार्ट करेंगे और यहाँ से जो है सिलाई लगाना शुरू कर देंगे। ये देखिए इस तरह से। तो जी हमारी इधर इस साइड वाली भी स्लीव्स जो ये जुड़, जो है जुड़ गई है। अब देखिए थोड़ा सा जो एक्स्ट्रा आया था ना उसको मैं कट कर कर निकाल दूंगी। अब देखिए इसको हमने ऐसे पीछे की साइड ऐसे पलटना है और यहाँ से जो है हम इस पर इस तरह से ऐसे मिलाते हुए इसमें सिलाई लगाना शुरू करेंगे फिटिंग की। तो शुरुआत से तो हम जो है हाफ इंच इसको हाफ इंच लगभग मार्जिन छोड़ेंगे और बाकी जब हम जो है बॉडी पार्ट पे आएंगे तब हमने डेढ़ डेढ़ इंच मार्जिन छोड़ा था ना, तो हम उसी के अकॉर्डिंग सिलाई लगाएंगे। सबसे पहले देखिए शुरुआत में मैंने पक्का किया है, फिर स्लीव्स को स्लीव्स से बिल्कुल अच्छे से मिलाना है इस तरह से ऐसे, और यहाँ पर जो है करीबन हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए हमने इस तरह से ऐसे सिलाई लगानी है। ये देखिए इस तरह से। और अपर बॉडी तक जो हमारी बॉडी है वहाँ तक आते आते हम इसको जो है, आप हल्के हल्के निशान दिख रहे होंगे आपको, मुझे तो दिख रहे थे, आपको पता नहीं दिख रहे हैं या नहीं दिख रहे हैं, तो मैं जो है वहाँ पर डेढ़ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए हमने इस तरह से ऐसे, ये देखिए मैंने डार्क कर दिया ताकि आप लोगों को भी दिखे, इस तरह से जो है पूरा नीचे तक हम सिलाई लगा लेंगे। और ये कुछ इस तरह से दिखेगी हमारी स्लीव्स, बहुत मतलब ट्रेंडी भी है और बहुत अच्छी भी लगती है। अब हमने दूसरी साइड की स्लीव्स को भी जोड़ लेना है। तो देखिए यहाँ पर जो है मैंने दोनों साइड्स की स्लीव्स को जोड़ लिया है, देख सकते हैं आप लोग। और एक साइड से ना मैंने इसको थोड़ा सा खुला छोड़ दिया है क्योंकि हम पहले घेरा अटैच करेंगे, उसके बाद जो है हम इसको सिलेंगे। तो जो हमारा घेरा था उसको हमने सीधा कर कर इस तरह से ऐसे रखना है और
हमने इस तरह से ऐसे रखना है और ये कोटी में हम इसको इस तरह से ऐसे जोड़ देंगे अपर पार्ट में, ठीक है। तो हमने क्या करना है, उल्टी तरफ से एक इसका कॉर्नर पकड़ना है, एक इसका कॉर्नर पकड़ना है, इसको हम इस तरह से ऐसे मिलाएंगे यहाँ पर और इस तरह से ऐसे इसकी stitching कर देंगे पूरे में। तो चलिए अब मैं ये stitching करके जो है आप लोगों को दिखाती हूँ।
तो जी, ये वाली सिलाई जो है वो हमने लगा दी है। अब हमने क्या करना है, जो हमने ये वाली सिलाई हमारी छूट रही थी ना, अब इसको यहाँ से लेकर हम पूरा नीचे तक जो है इसको कंप्लीट करेंगे और फिर नीचे यहाँ पर आप या तो पीको करवा दीजिएगा या फिर पतला फोल्ड कर दीजिएगा, ठीक है जी? तो अब ये करके मैं आप लोगों को दिखाती हूँ इसका फाइनल लुक। तो जी, ये है हमारी ड्रेस का फाइनल फिनिश लुक। आप लोग देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा जो है फिनिशिंग के साथ बनकर तैयार हुई है और बहुत प्यारी लग रही है। बाकी फ्रिल वगैरह भी आप लोग देख सकते हैं कितनी फिनिशिंग के साथ बैठी है। अगर आप लोग यहाँ पर पीको करवाएँगे ना तो और भी अच्छे से फिनिशिंग के साथ बैठेगी। और स्लीव्स कुछ इस तरह से हैं। बाकी अगर आप लोगों को बिल्कुल जो है जो है फ़ोटोज़ की तरह चाहिए तो आप यहाँ पर जो है एक एक बटन लगवा सकते हैं तो वो और अच्छा लगेगा। और बाकी ये है इसकी फाइनल फिनिश लुक। आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। पसंद आई हो वीडियो और हेल्पफुल रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर करिएगा।